दोस्तों आगर वदिये पहला सब्सक्राइब बटन जरूर्थी दबाओ अने हाँ बैल बटन पन्ज दबाओ जे थी दरेक दरेक वीडियो चल्दी मड़े शक्याँ नमस्कार विद्याधि मित्रों आजना लेक्चर नमबर त्रोण माँ विद्युट चुम्बकिया तरंगो लेक्चर नमबर त्रोण आजे लेक्चर माँ आपड़े फक्त हिटलू समझेशू विद्युट चुम्बकिया तरंगो नी लाक्षनिकताओ एक दम अगत्यनों टॉपिक छे दाखला माटे सवती अगत्यनों टॉपिक दे लगबग आप प्रस्ण नियंदर बदा सुत्रों आवी जाए छे जिटला पन सुत्रों आचेप्टन आचे आप प्रस्ण नियंदर आवी जाए छे नूँ प्रहेत्न करिश्के बद्धाज सुत्रो और कंशेप्ट ऩमारों clear था distint तो विद्धियोत करीं से準ट canal में लेक्ट्रें लेक्ट्रनाव्र dow लेक्ट्रों विध्युट्र傳 कार थैचिये दो विध्यूम्बक तरंगो उत्पन काहिक काया थैचिया उद्भव कही देते थाए छे आपने मेन LC ओसिलेशन एमा जोई तू LC ओसिलेशन मा L अने C मा दाखला तरीके एक क्यापेसिटर छे अने एक इंडक्टर छे क्यापेसिटर अने इंडक्टर वच्चे विद्धियुद भार दोलीत करे छे एक अर्ध समय मा आ पॉजिटिव ने नेगेटिव थाए छे फरी पाचु आम जैन आवे एटले आ नेगेटिव ने पॉजिटिव थाए मतलब विद्धियुद भार आना अने आना वच्चे सु करे छे सततत दोलन करे छे पछी आपड़े एक एंटेना लगावी दिदू ने एंटेना द्वार आपड़े विद्धित चुम्बक्ये तरंगो या चे ने विद्धित चुम्बक्ये तरंग आपड़े मिलवी सक्या अने आ विद्धित चुम्बक्ये तरंगो नो वेग प्रकातना वेग जेटलो होई जैने आपड़े C कहिए तो C is equal to 3 into 10 to the power 8 meter per second मिलवी चुक्या चे आपड़े बराबन तो विद्धित चुम्बक्ये तरंगो ने लाक्षनिकता हो हर्ड जे तेने सक्सेस्पुली प्रयोग बतावे हो हर्ड ना प्रयोग में आपने सक्सेस्पुली जुई सक्या के विद्धित चुम्बक्ये तरंगो के विते उत्पन थाए छे यहने उत्पन के विते क चोँचोध छोदार रेडियो आरी कराको टोगिश्क त por' hm छतो टोर्णक च पाधाई जोदार फ्रिक्वन्हेंर खी जोद्वाचिंव तमारा मांटते संधी ज्वनि टेकनोलोजी घलेडियो थज्वाररा फ्रिक्वन्हेंर फ्रीक्वन्हेंर। हता ने ए रिडियोज हवे लगभग जोनी टेक्नोलोजी थाईगे छे हवे नवी टेक्नोलोजी आधार डिजिटलाइजेसन थाईगे छे तो आज नो आपड़ा प्रस्न छे विद्धित चुम्बक्य तरंगों नी लाक्षन इकता हो वन बाए वन आपड़े ने लाइसो विद्धित तरंगों ने चुम्बक्य तरंगों आपने समझी गाया छिए अपने लंब रूपे केम घति करेशन कई रिते थाईशे तो आपने जो क्यापेशिटर नी प्लेट ली दे तो क्यापेशिटर जी आदे चार्ज थाईओ आई या पॉजिटिव चार्ज एक्ठो अब अधो पॉजिटिव चार्ज एक्ठो थाईओ नई या नेगेटिव चार्ज एक्ठो थाईओ तो ए वख थे क्यापेशिटर नी चार्जिंग प्रक्रिया दर्मियान विद्धित शेत्र नी दिशा आ हाती समझ जो खास समझ जो विद्धित शेत्र नी दिशा हाती आ द विधिवस्यत्र ね दीशार नहीं चुंबक्यक ऐख्यत्र नहीं नहीं चुंबक्यक एख्यत्र Тुम्हा आउं तो आ फ्येड़ु करते द हैं अंदन ना विष्थार मा विद्यु शेत्र प्लेट ने लंब रूपे छे अंदन ना विष्थार मा आ लाल लाइन शे प्लेट ने लंब रूपे छे स्थानांत्य प्रवानकान उद्र चुंबकीएकसेत्र हैं वर्तुल आकार बंध गाला ना परिग ने समांतर छे तो आनो आप परिग छे एना क्यों थाइग्यों maker अनी आप यत कर चे ले अन्दर जायी छे अनिख परिग तो आ एक भीजाने क्यों थाइग्यों लंब थाईगे, और E और B परस पर लंब होए, एने आपने के वी ते दर्स आवे आता, तमने ख्याल हाँ से E और B परस पर लंब छे एने आपने के वी ते दर्स आवे आता, तो E और B ने परस पर लंब ने आपने माने दर्स आवे आता, आपने दारोके, प्रोपेगेशन नी डारेक्शन एक्स लईए, वाय लईए, अन्या जेड लईए तो विद्यूत ना तरंगो धारोके, विद्यूत क्षेत्र ना तरंगो धारोके आ प्रमाने छे तो चुम्बक्यक्षेत्र ना तरंगो, यहने बिल्गोल लंव प्रमाने, विद्यूत चुम्बक्यक्षेत्र ना तरंगो ने आप्रमाने, आप्रमाने अने चुम्बक की एकसेत्र ना तरंगोने आरेत देशा, बिल्कुल पर्पेंडिकुलार ओके तो आम जासे तो पेलो आप्रमाने तो लंग करशें तो विद्ध्यूत पेलो पोईंट याद रही जेसे विद्ध्यूत अने चुम्बक की एकसेत्र एक बिजा ने लंब रही पड़़ा pauईंब परसमान तर पहलो पोईंट क्लियार। चलो विद्धा पोईंट ने वाद करिए भिजा पोईंट मां तमारे तरंग जामिकन समझ वानुछ तमारों जटलू नौलेज्च चे यहने पहलन याद करे लेगी मानिलू के एक लंब गध तरंग प्रसरण करे रहीु छे मतलब माद्यमना क 한द जो दोलंग करे रही छे आम जह रही छे, आम जही रही छे जयना करनसे उहर्जासे रिकल्ण गति करें अमुद्य चैनल गभाल走吧 आगण वक्ते लिए तरंग सम्करण आपने ले वूँ छैनल तरंग सम्करण में दोलन थाए, अधारो के प्रस्रन ने दिशा चैंग आपड़े एकस लेए अने दन दिशा लिए, दन दिशा चे, X लिए, अने अना जे दोलन हो छे, ये दर के Y दिशा मा थाए चे, Y दिशा मा दोलन हो थाए चे, तरंग आगर क्या वदे चे? X दिशा मा, तो जे दिशा मा दोलन हो थाए चे, तरंग नो समीकरण तमने याद हसे, स्यता याद पाई द एम्प्लेटिव है एनो दोलन नो आवात का दाट इस ए आज तरंग नो आका छे आका ने आपर साइनो साइडल कहिए छे बराबर तो ए साइन पच्छी नहीं खास याद रंग जो के एक्स प्लस और माइनस ओमेगा टी बद्धी बातों ने याद करिये 2π बाई टी टी लखेचे के न अथ वातो 2π मु आवरुत्ति मु होए तो पच्छी के के ने कहिछू तरंग सदीस जैने लखेचे चू 2π बाई लेमडा देट इस के हबे आजे छे आथो तरंग प्रसरी रहिँ छे पन जयारे तमेंने एनो स्क्रीन सोट लेशो तो स्क्रीन सोट मा कोईपण बिनदू आ समीकर नो अर्थ समझो के एह या थी कोईपण बिनदू नू दोलान एना उगम बिनदू ती कोई पाण बिंदो नू दोलन, for example तम्हें आ बिंदो लेदू तो आ बिंदो ये जेटली हाइट प्राप्त करी येने आपड़ेसु कहिसु तरंग नू वाय मुले केटलू आगर वधियु आ बिंदो येने कहिसु तरंग नू X मुले समझे ने? अने maximum क्या सुधी जेही सक्या छे आटला सुधी येने कहिसु एनो कम फिस्तार amplitude A अने कया आकार रहागर वधे छे sinusoidal स्वरूपे वधे छे अलगबग 11 मा दोलन मा तरंग मा तम्हें भणी गया छो पड़ एक बिजी बात पण याद राग जो omega upon k is equal to v जैने आपने तरंग नो वेक कहिए छे तरंग नो वेक अखास याद राग जो omega नी value तमें जानाओ छो केटली थाए 2 pi mu लखिए अने k नी value केटली थाए 2 pi by lambda एने जो v बराबल ले ये तो 2 pi 2 pi cancel थी जाए आउपर आई जैसे तो mu into lambda is equal to V मतलब के हवे अवी नतियो a mu छे mu into lambda is equal to V अखास याद राग जो तरंग ना वेग नी वाद छे आनू अ विद्यू चुम्बक के तरंग वाद चे तरंग वाद चे तरंग नी जिगे चे तही जैसे C थी जैसे आपने मेडववानू छे विद्यू चुम्बक के तरंगो नी वाद करिये ता विद्यू चुम्बक के तरंगो चे आपने जानी छे E अने B ना एक बिजाने लंब रही ने आपने जे डायग्राम बतावे चे एमाँ Z दिशा में प्रस्रण करे चे समझ जो अहिया कई दिशा में प्रस्रण था तो तो X दिशा में X दिशा में प्रस्रान था तो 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 अहिया एक्स हतो समझ जो फरी थे J दिशा में दोलन था तो तो समझ परेशे जे दिशामा दोलन थाय छे यह जे दिशामा गती करेशे यह थासे समझ जो हमें हूँ बन्ने नीवात करों एक एलेक्ट्रिक फिल्ड चलो सरुवात एलेक्ट्रिक फिल्ड दो करिए तो आ X अक्स छे, आ Y अक्स छे, अन्या प्रसरन थाए चे कही अक्स छे? Z अक्स छे, ओके? तो पहला हूँ, धारोक के विद्धित चुम्बके तरंग Z दिशामा प्रसरन करे चे, कही दिशामा प्रसरन करे चे? Z दिशामा EX ए X अक्स नी दिशामा छे मतलब जे आगरवदे छे ने EX EX जे दोलन करें छे Electric field that is E एक कई दिशामा दोलन करें छे X अक्स नी दिशामा अने आपेल Z अक्स साथे Sinosidal अनुसार Sinosidal अनुसार EX वा निकरें छे आगरवदे छे X प्रमाणे BY एक कई दिशामा दोलन करें छे Y दिशामा Y दिशामा दोलन करें छे अन्ने एपन Sinosidal अनुसार Z दिशामा अगरवदे छे समझ्यों तो बन्ने समीकरणों मेलवीए पेलो मेलवीए विद्युद्च्षेत्रनों समीकरण विद्युद्च्षेत्रना समीकरणे आपने E कई सू कई दिशामा दोलन करें छे X शक्षिनी दिशामा दोलन करें छे तो अई आपने सू लखें सू E X एनो मैक्सिमम कम्प विस्तार अईया थी अईया सू दिद्धारों के E 0 छे केटलो छे E 0 तो यहना कम पिस्ताने अप्रेशू लखेशू E0 साइनो साइडल लेनुसार आगर वदेचे तो साइन आवसे केतो आवसेज पन कई दिशामा आगर वदेचे चेड दिशामा तो यहाशू आवसे चेड माइनस ओमेगा टी अब बीटा यह ध्यान राक्षो कि मैं यह प्लस और माइनस बनने मुख्यू तो मुख्य तो नहीं आगा तो प्लस और माइनस बनने मुख्यू क्यारे प्लस आवे और क्यारे माइनस आवे एक खास समझ्जो जो तरंग एक्स अक्सनी धन दिसमा आगल वधे तरंग एक्स अक्सनी धन दिसमा आगल वधे ध्यानती जो जो एक्स अक्सनी धन दिसमा आगल वधे तो वच्चे चिनह के वावसे नेगेटिव आवसे अने एक्स अक्सनी रोण दिसमा आगल वधे और आओ अफेजना आवेए नेगेटीव आवेकपने वात क्यें आमें 25 पन čुन्लमे झाकेजे, क्यों पनलाव गुफ्धिया कर और तो आअ च न्यता सुन्हें आज़्पर की पनावे ज अगल वदे छे दन दिशामा एटले अहीं वच्चे सु मुख्यू नेगेटिव मुख्य देगा सबच पड़ी दमने? एक्वेशन माँ ख्याल आवी गयो के एक्सक्स नी दन दिशा क्याम लख्याने रून दिशा क्याम लख्या करण के एक्वेशन नी अंदर आपरे के जेड के आम लख्यों पन ख्याल आवी गयो तमारे लख्यलू छे ने? के जेड माइनस ओमेगा टी ओके चला हुए चुम्बक की एक्सेत्र नों समीका चुम्बक की एक्सेत्र नों समीका चुम्बक्य एक सित्र बिटा कई दिशामा दोलन करेचे? Y दिशामा अईयां आपने केम एक EX लख्यूतू? कारण के X दिशामा दोलन करतूतू तो अईयां बिटा कई दिशामा करेचे? Y दिशामा तो अईयां शुल लख्यूतू? EY is equal to Is अनो कम पिस्तार पॉन E0 जेटलो चे? बराबर? E0 जेटलो चे? ओके सॉरे अईयां BX लख्यू? चुम्बक्य एक सित्र चे? तो अनो कम पिस्तार केटलो लख्यू? अहां अईयां थी अईयां सुदिनों केटलो लख्यू? D0 लख्यू? एक किवा आकार्ती जाये चे? साइनो साइडल अनुचार पच्छियू यां हूँ बोलो चू लख्यू? KZ KZ माइनस Omega T Must remember This is equation number 1 This is equation number 2 याद राग्यू? विद्यूत चुम्बक्य तरोंग मा विद्यूत तरंग औने चुम्बक्य तरंग विद्यूत चुम्बक्य तरंग मा विद्यूत चुम्बक्य तरंग मा विद्यूत अनुचे फेज एवरी टाइम समाना से एक्वेशन मा तमने E0 पती B0 मरी जाये आपे लोग होए तो B0 एक्वेशन easily तमने बनावे सब्सक्यू दाखला मा हूँ तमने समझावेशन चलो तो अईया के नू मुल्य के नू मुल्य मैं तमने समझावेशन अहीं के बराबर 2πi by लेंबडा लेंबडा सुचे जानो चो फरी मारे समझावाने जरू ना थे के अनुरूप स्रूंग के गर्त बच्चे ना अन्तन ने आपने सुख कहिए छे तरंग लंबडाई कहिए छे कहिए छे निटले लेंबडा विशे में वाद जाजी ना थी करे आप आना विशे तम्में जानो भी छो आलगबग 9 स्टांडर मा पन आवितू अन्य तमारे 11 स्टांडर मा पन आभी गए छे तो k इसे टो 2πाई लेंबडा अन्य ओमेगा omega is equal to 2πाई इंटो मु लखे सक्के तो omega upon k is equal to omega 2πाई मु divided by k 2πाई बाई 2πाई लेंबडा ओमेगा पॉन के नी value केटली थाए छे तरंग नो वेग, तो V बराबा सु थासे लेमडा इन्टू म्यू, ओके, हवे आ V, अहीं, V बराबा तरंग नो वेग, जे विद्ध्य चुम्ब के तरंग माटे केटलो थासे, C थासे, तो C बराबा सु थासे, लेमडा इन्टू म्यू, आएक्वेशन याद रहे से, दाखला नी अंदर जयारे पन्हों उप्यक करो, तो आएक्वेशन बदा याद रहे जेसे, तो बेसिकली, आ अराम थे तमें आने दर्सावी सको, दर्सावी सको, एक्वेशन दर्सावी सको, अर परिश्तितियों बदली नाको, आने Z कई दू, अने एक्स कई दू ना अने वाय कई दू तो बदलाई जसे तो अंदर नो भाग बदला से कई दिशामाँ जाये छे आगशे अबदला से माई अगरिये छे टो ऑकी किए ? लंब रहीने दोलनों करे छे, कैपेसिटर नी प्लेट मां जुओ, तो E नी दिशा, J दिशा मां, याने बिलकुल लंब B नी दिशा होए छे, तले एक विजाने लंब रहीने दोलनों करे छे, पहलो पॉइंट, बीजो पॉइंट बनने तरंगों ना समी करण मेलावाना, आव बराबर B C, याद रहे से, E बराबर B C, मतलब के विद्युच सित्र E 0 divided by B 0 is equal to C, E 0 divided by B 0 is equal to C, अनु उप्योग क्या था से, अनु उप्योग भी करवाना चे, एम नेम ना थी परवाना, तो घनाएवा दाखला आपेला से, जेमा तमने मात्रा आनु समी करण आपी दिदू है, कि चलो, E 0, अध्वा तो E X is equal to, कोई एक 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 वेशन आपी दिदू, चलो, E X is equal to 5.2 sin 5X minus omega T, ओके, तो B नु समी करण मेलगो, समी करण मा फेश तो समंद्रेवाना, तो A पत समंद्रेवानू, sin वालू पत समंद्रेवानू, तो B माते तमारे सु मेलवानू छे, आरिवा, तो A सु छे, E 0, E 0 छे, B ना समी करण मा फेश आवे, B 0, sin तो E नु एज आवसे, फेश पण एज आवसे माइनस ओमेगा टी आवसे ने तो मात्र बी जिरो मेड़वान चे तो आँ समीकर्णती मेड़ी सको के बी जिरो इस इक्वाल्स टू ए जिरो बाय सी आ केतलो छे 5.2 डिवाइड़ बाय 3 इन्टू 10 टू दा पावर 8 यहना अधाय तम्में बी जिरो मेड़ी सको चेटर बी जिरो इन्ट लम ठोले ए बेठ़े बेट टू तमने बी नू शमीकर्ण वणी चेटास से ₹ पजाuki one डि समाएक्वा दोलंध रागशे तो आप नमाने तमारे मेलव होचे, तमारे तो फक्त एना त्रिजा गुंधर मा याद रखानू, के विद्धिव सेत्रा ने चुम्बकेक सेत्रा वच्चे नो जे समीकन से ने, एनो रिलेशन्स हो थाचे, E0 by B0 is equal to C, आये नो त्रिजा गुंधर्म, याद रहसे त्रिजा ग आले उद्भव वखते कई तो, के एक वखत LC दोलनों माती जो तमें तरंग उद्पंद करियो, EM वेव, तो एक वखत उद्पंद कें छोड़ी दो, तो अवकास माई सतत आगल वध्या करसे, सतत, दोलनों थायाज करसे, तो पहला है वो अतो, के जारे द्रव्य तरंगों सो यहां माध्यम जरुरी छे, तो लंबगत दोलन माा माध्यम ना कनों- दोलन करव launch कोई एक माध्यम जरुरी छे, तो सरू आत्मों ए माध्यम तरीके श्रीक हरु हां मावद्दू तुन कोई भी माध्यम होई, अवकास मां सुन्यावकास मां विद्यु सेत्रन चुम्बक की एक सेत्रन ना दोलनों माते द्रवय माध्यम नी जरुर्याद न थी अवकास मां के सुन्यावकास मां बोलियो तो अवाज न थी आवतो कारण सुचे कान के एमा अवाना द्रवय न थी जैना काने संगनन विगननी प्रक्रिया थती न थी संगनन विगननी प्रक्रिया थाये ले तमारा सुधी साउंड पहुचे नई तो साउंड ना तरंगो ने प्रसरवा माटे हवाना माध्यम नी जरुर्याद रहे छे दाखला थे कि हवामा द्वनिना तरंगो गन पदात्मा तमें एक सलिया नेक तरपके खकराओ तो बीजा तरपती आवा जावे छे तो द्वनिना तरंगो पानिनी सपाटी पर पत्थर फेको तो जे वमल उत्पन थाये चे एना माटे पानिना माध्यम नी जरुर्याद चे हवे आ बाद तो हवे स्विकारवा मावी पर उगणिश्मी सदी मा वेजनानिको एवा ख्यालते टेवा ही गया ता के कोई पन तरंग ने प्रसर वो होई तो माध्यम जरुरी छे माध्यम वगर चाले ने हवे विद्धित चुम्बके तरंगो प्रसरे छे सतत प्रसरे छे त तरीके स्विकार लेदू के ब्रह्माण मा बद्ध्य इथर छे ने इथर ना कारणेज ये आगल वते छे परन्तु अडार्शो सत्यासी मां माईकल्सन अने मोडले प्रयोगों करी अने समझावियों के जे इथर नो अधितर्ग छे ने एक खोटो छे आ विद्धित शित्र अने चुम्बक एक सित्र सतत दोलं करे छे एवकास मा थाये छे अवकास मा सतत चालो रहे छे इतले मेतमने आगल वात करी ती पहला लेक्चर मा के एक लाख वर्स पहला तारामा धड़ाको थयो एना तरंग ने आपना सुधी पवत्ता एक लाख वर्स थया नहीं आपना प्रकास स्वरूपे विद्धित चुम्बक ए तरंगो एक वर्स सुधी ट्रावेल करें आपना सुधी आवे छे प्रकास नी जड़पती तो एम एक लाख वर्स प्रकास वर्स दूर कोई धड़ाको थाये तो त्या थी विद्धित चुम्बक ए तरंगो आपना सुधी नती विदिश्च शेत्रा ने चुम्बक्यक शेत्रा ना दोला नो सुन्याव कास्मा सतत चालू रहेशे ओके तो दिस पॉइंट शुट बी क्लियर इन यूर माइड 12.4 पॉइंट थाया चे पहलो पॉइंट एक विजाने लंब दिसामा दोला नो करे चे बीजो पॉइंट तरंग ना समी करण मेल वया 30 पॉइंट याज छे ने विदिश्च शेत्रा ने चुम्बक्यक शेत्रा वच्चे नो सबन ने चोथो पॉइंट सतत दोला नो करया करे चे पशी एमां दलेल तमारे सु अप्पा निगी के जूना जमाना में यो मानता था के ना प्रसरन माठे माध्यमनी जरूर पड़े चे दोलनों माठे ओके माध्यमनी जरूर पड़े चे इसले विजध्णामिको शेताता ओगने सदीमा के बद्धे इथर नामनों कोई माध्यम प्रसरेलू छे सर्व व्यापी हाजरह से बंदु माईकल सान अने मोडले आ विचारने न कार्यों यह मना कर्यों कि सतत आगलवधे छे आव वातने हवे आगलवधार ये विद्यूत अने चुम्बकिये तरंगो लंबगत तरंगो छे तरंगो धर ये कोई स्पीकर चालू छे तो स्पीकर माथी जे साउंड आवे छे ए साउंड हवा ने कम्प्रेस करेछे प्रमा 되면 तो अवा तरंग ने शुरूपे अगल काम दोलनों, तरंग प्रसरवनी दिसा में लंब स्वरूपे थता होय आ प्रमाने तो आवा तरंग ने आपने सु कहिए छे लंब गत तरंग कहिए छे तो विद्यत चुम्बकिये तरंगो लंब गत अने बीनियांत्रिक छे याद राखे छो विद्यत चुम्बकिये तरंगो लंब गत अने बीनियांत्रिक छे बीनियांत्रिक प्रसर्वा माटे माध्यमनी जरूर नथी यह हमेशा आगल वदे छे विद्यत चुम्बकिये तरंगो लंब गत अने बीनियांत्रिक छे बीनियांत्रिक छे अने ए टरंग लंबाई होए कि गम्मेत लिए नानी तरंग लंबाई हों एननो वेड तो हम्मेशा सीज रहे वानों एनो आद के तरंग लंबाई थी के वो छे श्वे तंत्र चे independent of wavelength तरंग लंबाई ती स्वतंतर चे कांके radio wave छे एक घणा किलोमेटर सुधी होय आके building ने आम थाइन जाय मैं तमने समझाये हजू तमने एपन समझाये तो हजू तमने एपन समझाये मरीन हजी है यंग हमें सरक nahi में सaking师's een так मैं आठ लोज रहते तमने याचे आनो उप्योग आपणे क्या करतो ते इंट टेन तुल पावर एट मीटर पर सेकड़ अउप्योग तब आपणे क्या करतो अपड़क्त है लंबाई नी व्यक्व्यामा मीटर्नी व्यक्व्या मोलबुत एक मीटर्नी व्यक्व्यामा करें तो कि जो प्रकास अईयां थी अईयां सुदि गति करें अन्य एनों समय 1 upon C होए 1 upon C तो एक मीटर अंतर काप है केटलों अंतर काप है एक मीटर एक मीटर ने व्याख्या कि 1 upon 2.997954321 into 10 to the power 8 मीटर per second लई है और ये जिटलों अंतर काप है प्रकास ये अपरेसु कहता था एक मीटर तुक मा मीटर ने व्याख्यामा तमारे आने उप्योग करे तो ये अच्छे ने मीटर ने व्याख्यामा आपने आने उप्योग करे तो जर बीजू चैप्टर बने आते है मोलभूत साथ एक मो हता ये मीटर हता मीटर नी व्याख्या मा आपड़े नो उप्योग कर दो तमें लखी सको आने, याद राखी सको कि मीटर एकम नी व्याख्या मा 1 अपन C समय मा कापेलू अंतर ये 1 मीटर होई छे याद राखी सको? ने समझावी सको दिस इस शिक्स्त पॉइंट चट्ठों पॉइंट तमें याद राखी सो चला एना साथमों पॉइंट हर्ज जे दर्शा कि विद्धित चुम्बकिये तरंगो विवर्तन, वक्री भवन अने दुरुवी भवन अनुपवे छे हर्ज नामना साइन्टिस्ट एवो समझावी कि विद्धित चुम्बकिये तरंगो विवर्तन, वक्री भवन अने दुरुवी भवन अनुपवे छे आ तरने तरन गटनाओ आपडे तरंग प्रकास सास्त्रमा बणवानी छे तरने तरन गटनाओ तरंग प्रकास सास्त्रमा बणवानी छे वीवर्तन पनाव से, वक्री भवन पनाव से, अने दुरुवी भवन पनाव से वीवर्तन एटले, सुरूंग पर सुरूंग संपात्ता है, अने गर्त पर गर्त संपात्ता है दार्व क्या एक पॉइंट छे एक पॉइंट पर एक विद्धित चुम्बके तरंग आवेशे एनो E नो कम्प विस्तार E1 छे कोई बीजू विद्धित चुम्बके तरंग आवेशे आप्रमाण तो एनो परिनामी जे विद्धित चुम्बके तरंग हसे A, एनो कम्प विस्तार E हसे तो विद्युत तरंग E1 प्लस E2 similarly B is equal to B1 प्लस B2 एनो कमपिस्तर सु थसे add थसे मतलब एक आ पोईंट पर एक तरंग आवियू सुरूंग पर सुरूंग आपाद थसे विजु तरंग आवियू एपन जो सुरूंग पर सुरूंग आपाद थसे तो एनो परिणामी तरंग नो कमपिस्तर के हो थसे आनो आने आना सरवारा जितलो थाएचे अने जो आनो पहलो सुरूंग आवियू अने अही आपची गर्त आवियू तो परिणामी कमपिस्तर के हो थसे सुरूंग गर्त ने कैंसल करी दिदो तो आ गटनाओ आपड़े सुपर पोजिशन सिस्टम छे आ बदीज गटनाओ आपड़े हमां समझ वानुछे पर हडजे एकलो समझावियों के विद्धित चुम्ब किये तरंगों विवातान अने वक्री भवन अनुबवे छे ने स्पेसेली रेडियो वेवज माने रेडियो फ्रिक्वंसी मा अनो उप्योग थाए चे तमारे आपड़े पोईंट आटलो याद राख्शतों चाल से विवातान अने वक्री भवन अनुबवे छे वधार कहीं याद राख्वानी जरूर छे ने अने एक आपड़ो आ रिलेशन तमें जाना चे वी बराबर लेमड़ा इंटू म्यू एना पति फ्रिक्वंसी पन सोधी अने वी नी किम्मत सी जेटली पन दर्सा आवी ओके यू पन हड़े आपने समझावे छे ओके नेक्स्ट विद्यूत चुम्बक्यो तरंगो उर्जा अने वेगमाननू वहन कर छे खा विद्यूत उर्जा गनता अने चुम्बक्यो तरंगो होएचे एमनी पासे चुम्बक्यो उर्जा गनता होएचे में जारे इलेक्ट्र स्टेटिक बनावी तर कूलम ना नियम मा कई वचरांग मा आपरे तो एपसिलोन नॉट या धासे एपसिलोन नॉट अने चुम्बक्य एक सेत्र भणावियों त्यारे में कई वापरे तो MPN मा म्यू नॉट खबचे म्यू आई ने कई खूटे छे तरंग मा एवी बात कई तो एपसिलो नॉट अन्ने म्यू नॉट ना आधारे तमारे विद्ध्यूत गंता विद्ध्यूत उर्जा गंता जैने तमें कैसो रो ए रो ए तो रो ए लई सो वन हाफ एपसिलोन नॉट ए स्क्वेर रो ए ने आपने लखे छो वन हाफ एपसिलोन नॉट ए स्क्वेर अन्ने ए जप्रमाने चुम्ब किया उर्जा गंता जैने आपने कहिए छे रो बी इस इकोल्स टू वन हाफ बी स्क्वेर अपन मुझ नॉट ए छे यह गुणा कार माव से तो बी क्या हो से छेद माव से जैरे विद्यूट चुम्ब किया तरंग निकले न त्यारे निपासे बन्ने प्रकाने उर्जा होए बन्ने प्रकाने उर्जा एकले आ बन्ने उर्जा गंतानों सु थीशे से सरवाल था जैसे कांके विद्यूट चुम्ब किया तरंग आपने बना विये तो पर्टिकुलर एक पॉइंट पर जो आ प्रमाने जाये छे विद्यूट नू तरंग तो चुम्ब किया तरंग एज जग्जा है एनी साथ एज आ प्रमाने जासे है तो ए पर्पेंडिकुलर तो छे और सेम टाइमें आ अ माले छे आ बन्ने नी उर्जा आने उर्जा गंता होई अने आने उर्जा गंता रो भी होई तो पतिक्युलर इन्सटन्ट पर बनने उर्जा ऊनों विध्य चुम्बक किया तरंगोनी कूल उर्जा घंता रो होए तो खास रो इज इक्वल्स टू रो इ प्लस रो ब हवे एक वाद भी जी याद राग जो कि आपनो एक्वेशन C इस इक्वल्स टू 1 अपन μू नॉट एप्सिलोन नॉट था है 3 इंटो 10 to the power 8 एप्सिलोन नॉट नी किमत किली था है 4 pi इंटो 10 raise to minus 7 एप्सिलोन एप्सिलोन नॉट नी किमत हमनाज में कही थी तम ने 8.85 इंटो 10 to the power minus 12 μू नॉट नी किमत 4 pi इंटो 10 raise to minus 7 तो जारे तम में 1 अपन μू नी वैल्यो लखो कितली 4 pi μू नी किमत 4 pi इंटो 10 to the power minus 7 अने आनी वैल्यो लखो 8.85 इंटो 10 to the power minus 12 तो आनू final value अपने कितली उप्सिलोन चाक्खानू 3 इंटो 10 to the power 8 एप्रोक्सिमेट माहस है जैने आप्रेसू कहिए छे C कहिए छे तो C बराबसू लखेसू 1 upon root of mu naught epsilon naught आ सुत्र याद रख जो दाखलानी अंदर आनू प्योग करेसू 1 upon mu naught epsilon naught आ सुत्र ने खास दाखलानी अंदर समझवानू छे आनी जरू न थी आ प्रस्नमा इटले आ वातने अपने काडिक देगे बराबन ओके तो चला हुआ सरवारो करें बनने रो इनी किमत केटली था ही 1 half epsilon naught e square प्लस रो इनी किमत केटली था ही 1 half 20 square upon mu naught और रो था ही आने नंबर यह कापी है हवे समझ जो c is equals to 1 upon mu naught epsilon naught जो हूँ वर्ग मुल काड़ी रहता हूँ यह वर्ग करीशतो चाल सें और equation नो root छे हूँ root काड़ी नाखू तो square थे जो तो हवे जो हूँ mu naught नी जग्या है epsilon naught लखू mu naught नी जग्या epsilon naught लखू आप mu naught नी जग्या epsilon naught लखिस तो epsilon naught नो equation शू थासे epsilon naught यहाँ आई यहाँ तो 1 upon mu naught c square 1R value याद राग जो कौना पते लिए तो छे आना पते अने बी जी e बराबर bc मैं तमने करे तो ने यह ने बी वच्चे नो सबंध e बराबर bc तो मारे बी जो यह चे तो बी नी जग्या हूँ सो लखिस b बराबर e by c अब यह वैल्यू 1 और बे वैल्यू समिकाने इत्मा मुकी देए अब यह नी जग्या हूँ किस e by c अने मियो जूरन जग्या हूँ किस epsilon naught नी जग्या सोरी यहाँ अगर मियो जूरन जग्या लेए पर से एकत जग्या है फिर फार करवानों से इटले हूँ यहाँ अगर ज़रा ओके समझ जो आँ मियो जूरन जग्या लखूँ से तो मियो जूरने करता बना लिए मियो जूरने तो मियो जूरन यहाँ से epsilon naught c स्क्वेर था से आँ मियो जूरन जग्या आ कीमत मुक्या अने बी नी जग्या आ एकत जग्या है only on this place आने हमने हम राखे छे चला तो हूँ रो नी कीमत लखूँ छो रो इज इक्वल्स टो समझ जो रो इज आगर नू भाग तो यह जावे छे one half epsilon naught e square plus one half एने एज अने बी नी जग्या चू लखूँ छो अभी e square छेन एन जग्या चू लखूँ छो e by c अने n square अने n नीचे जए epsilon naught छेने जग्या चू लखूँ छो one upon epsilon naught c square okay row is equals to one by two epsilon naught e square plus square करिए तो one half तो एने ना एम उपर सुरे से e square नीचे सुआव से c square अने छेद नो छेद उपर जैसे एटले epsilon naught c square c square c square cancel करिए तो one half epsilon naught e square one half epsilon naught e square था ही जो तो one half रहे चे एटले one half common लई लई है तो सुरे से two epsilon naught e square two to cancel तो रोई जी को तो सुआव से epsilon naught e square आ उर्जा गन्ता मली आपने कोनी जे विद्यूत चुम्बकिया तरंगोनी विद्यूत चुम्बकिया तरंगोनी उर्जा गन्ता छे है याद राक सो याद रहे सेन epsilon naught e square और b square upon mu naught बन्य नों सु करे हो सरवाल आपने पासे b equal to e upon c है तो ने पहलों c equal to 1 upon mu naught epsilon naught रूट मा छे तो c square करे ना क्यों तो आपने mu naught मुक हो छे तो अहिया a b और mu naught नी जग्या a b और mu naught नी किमत मुकी पच्छी तो सादरूप आप सो निकला automatic तमारों किमत मार से हवे कितला क्लोकोस हो करे छे e नी जग्या मुक्या छे तो e नी जग्या सो मुक्य दे b c तो यह b c मुक्य दो हूँ तमने समझावी दो आए equation लगो छो आनियाज बाबत ने आई यह जो rho is equals to one half epsilon naught e square plus one half b square upon mu naught आतो तमने खवर पड़ी हवे आपनी पासे c square is equal to so 1 half mu naught epsilon naught direct लखी देए औने आ e जो यह छे तो e बराबर आपड़ी पासे सूचे b c b माती जे शैलो पड़े तमने लखी सको का तो आईयां बदला कीमत का आईयां बदला कीमत मैं पहला समय कर्णमाँ हमां बदलेती हवे आज समय कर्मा यह बदला मागू तो e नी जग्या सू लखीस b c लखीस तो epsilon naught यह करता बनाओ epsilon naught तो यह सू थासे 1 half mu naught c square थाई जैसे तो आप यह किम्मत थाचे यहां समय कर्मा मुकी दो आगावाद तो rho is equal to कितला थासे 1 half epsilon naught नी जग्या सू मुकीस 1 upon mu naught c square और e नी जग्या सू मुकीस 20 तो e square नी जग्या b square c square plus 1 half b square mu naught so cancel थाई b square b square तो 1 half b square upon mu naught plus 1 half b square upon mu naught तो सू थाई जैसे 1 half तो 2 b square upon mu naught 2 to cancel तो rho is equal to b square upon mu naught स्वारुपे 5 आने लखी सकाए समझें पहलावा मैं आमा किम्मत लखी थी आमा मैं सू कर्यू आरिया किम्मत लखी बनने किम्मत थो तामें लखी सको कोई पन जग्या पन आ basically कोनु समीकाण छे उर्जा गनतानु समीकाण छे विद्युत चुम्बकिये तरंगों नी उर्जा गनतानु समीकाण छे जे तमारे आराम्थी में वेशोको आवड़ चे तो third point विद्युत अने चुम्बकिये तरंगों उर्जा अने वेगमान नू वहन करे छे this is our third point अमा याद राख जो गणा point देवा छे कि जे तमारे बदा याद राखवान नहीं गणा बदा point याद राखशे हो तो तमें सुछे confused थी जे बदा point नहीं लखवाना पन तमारे जे man man point छे लगबग equation वारो विबाग आपड़ो पूर थे हमें मात्र समझुती छे कि विद्धित चुम्बकिये तरंगों कोई सपाटी पर अथड़ा आते है दबान उत्पन का छे दबान ये प्रेसर P प्रेसर P is equal to तमने याद हो जी ए एकमक्सित्रफ़ पर लंब रूपे लागता बढ़ने शो कहिए छे दबान कहें चे याचिन एकमक्सित्रफ़ पर लंब रूपे लागता बढ़ने दबान कहें शो दबान P P is equal to P is equal to U by C P is equal to U by C जी याँ यू सो छे ओर जा और शीशू छे प्रकास्ट नो वेग जारे कोई एक वात याद राख जो कि जारे कोई पण विद्धित चुम्ब के तरंग आपाथ था हैं तो ते दबाण तो उत्पन करें छे इवन सुर्या प्रकास पण आपी स्कीन पर आपाथ हैं दबान उत्पन करें पर इनु प्रमान बहु ओचू होई छे बहु ओचू नेगली के बाल खबर पन ना परे जम तमारा सरी उपर कीडी चालती होई तो इनु वजन तो तमने अनु पवाई इतने कदाच तमारा सेंसिस यानी चालना कारण तमने खबर पड़ी जा कहीं चालती है पने वजन तो अनु पवाई ने एम सुर्य प्रकास द्वारा जे दबान लागे शुर्य प्रकास ये वन काइंड विध्यत चुंबक के तरंगों चे न विजीबल लाइट आवसे तमारे विज सेंसिबल प्रयोगों करें यंत्रों बनाया जे जेना पर विध्यत चुंबक के तरंगों आपात थाए ने तो ए दबान मेड़वी सकाए छे दबाननी गनत्री करें सकाए छे तो आवी गनत्री लगबग अमेरिकन विज्णानिक निकोलसन अने हले द्रस्य प्रकास नोई व P is equal to 7 into 10 to the power minus 6 Newton per meter, 7 into 10 to the power minus 6 Newton per meter square, meter square अटले केटला थी गया, 100 centimeter आम ने 100 centimeter आम, 100 centimeter आम ने 100 centimeter आम, तो 10,000 थाया, 10,000 एटले 4 power हजु एनी अन्दर, जो centimeter square दी तुमेर वे तो 4 power हजी एनी अन्दर बदार भी पड़े, तो 4 power बदार ये, तो लगबग केटला थाया, 3 power बद से, हाँ, एक तो आवे चे ना आगा, तो 7 into 10 to the power minus 9 Newton per centimeter square पर लखी सकाए, आदबानने, बराबान, 7 into 10 to the power minus 9 Newton per centimeter square पर लखी सकाए, तो आ विद्धित चुम्बकिये तरंगो पोते दबाननु भवे चे, पच्छी तो बहुँ इजी छे कि विद्धित चुम्बकिये तरंगो उर्जानु भवहन करे चे, तमने थंडी लागे ने तड़के 200, ते तमने राहत थाये चे, गर्मा सावे चे, कारण के सुर्यमा थी आवती जे विद्धित चुम्बकिये तरंगो स्वरुपे जे उर्जा चे, फोटॉन चे, फोटॉन से गती करी नावे चे, सुर्य प्रकास मा, तो ए जारे बहं करे चे, तमने सुर्यमा उदान आपसो में गईकाले अनियंदर समझा जारे दीतु छे, उद्भव अकःते, अनिया लास्ट पॉइंट, कई विद्धित चुम्बकिये तरंगो ना प्रसरन निदेशा करे ए एक रो स्वरुपे निधे ढbil करे प्रशरन करे चे, वाय निदेशा मगा प्रसरोरु अनिय द प्रकास्छ रजी मांप्रइ, ने एक magnetic field x दिशा मा x दिशा ने आप्टे सू कही सू i कही सू तो मतलब के e j दोलन करें छे विद्यूत एने आप्टे e x i कही है करेट मा अन्ने b j दिशा मा दोलन करें छे एने सू कही है b y j कही है तो प्रस्रोन नी दिशा कही दिशा मा आगण बत से तो e x i क्रोस b y j e x ने e y यहनू परिणामी तरंग नी दिशा ले भी होई तो फक्त i x j ने दिशा लो i x j कही दिशा मा था से k i x j कही दिशा मा था से k तो ए पॉजेटीव के डिरेक्शन पॉजेटीव के डिरेक्शन ले कही दिशा हसे z दिशा मा अगण बत से इसले में तम ने कहीं के पाछा क्याम ना थी बत तो जो पाछर जवू होत तो तो जे तरंग आबाज़ो छे कही बाज़ो हो जो जो तो आबाज़ो हो जो तो तो यह माइनस आई दिशा था था यह माइनस आई दिशा होते क्या जाथ यह लिए तरप जाथा समझ पड़ेशे तो विद्धित चुम्बक यह तरंगो ना प्रसंद ने दिशा कही होई छे E क्रोस B ने दिशा मा होई छे तो अपना लगबग 11 पॉइंट ना आधार है विद्धित चुम्बक यह तरंगो ना 1 पतने आपने वर्णवी सक्के छे जो वे अपने दाखला मा जो यह उदा नंबर 8.2 उदा नंबर 8.2 आपने सु समझावे छे समझ जो खास के 25 MHz आवरुति धरावतू सम्तल विद्धित चुम्बक यह तरंगो ना मुक्त अवकास मा एक्स दिशा मा गति करे छे 25 MHz आवरुति म्यू इज इक्वल्स टू 25 MHz मेगा हर्ट्स मेगा हर्ट्स ना अर्थ यह वो थे के अपड़े MHz पच्छी X दिशामा X दिशामा गति करे छे समझ जो X दिशामा गति करे छे तो electric wave ने आपने शू कहिशू XI कहिशू एनि दिशा कही थाचे? X दिशा आनि एनि धन दिशा अनि भी जो आपने कही छे के चोकस बिंदू आगा दर क्या तरंग छे? समझ जो आ तरंग छे तरंग आम गति करे छे wave आम गति करे छे एक एकज पॉइंट बताऊचू एटले परपेंडिकूलर हो ये वो तम देख्यालावी जा हवे कोई एक बिंदू लईले दू धारो क्या बिंदू लईले दू? आप इन्दू आगळ एनू मुल्यावी गजा आपने है एनू मुल्यावी देदू छे 6.3 j वोल्ट पर मेटर दिस इस मोस्ट इंपोर्टन फिनोमेना j j नौचू दा x दिसामा y दिसामा गति j नौचू दा y दिसामा गति करे छे तो आपने पहला तो b मेल गए बिन्दू आगर b नू समी करन चलो b is equals 2 e by c थासे थासे ने e नू समी करन e नी value 6.3 divided by c 3 into 10 to the power 8 तो b नी किमत के लिए थासे 2.1 2.1 into 10 to the power minus 8 और आने सो लखे सो टेस्टला तो b नू मुल्ये तो मली ग्यो पण हावे b नी दिसा लेवी छे b नी दिसा चलो e कई दिसामा दोलन करे छे आपने यहाँ विचार लिए के आ e छे e j नी दिसामा दोलन करे छे कई दिसामा दोलन करे छे j एटले y x नी दिसामा j y नी दिसामा दोलन करे छे ok e x i नी e नू मुल्य बाई दिसामा छे एटले जरा करेक कर जो तम्हे प्रोपेगेशन आप्रोपेशन डिरेक्शन छे आ नहीं लखे आपने ok आ y दिसामा दोलन करे छे अन्य तरंग कई दिसामा आगड़ बदे छे x दिसामा आगड़ बदे छे तो तरंग प्रस्रण नी दिसा बराबर e क्रोश 2 नी दिसा थाचे तरंग प्रस्रण दिशा कई दिसामा आगड़ वदे छे x दिसामा x दिसामाने आपने छे हो i करेट कई सो अन्य e नी दिसा कई छे j जे तो क्रोस आग बीनी दिशा कई हासे के जितिया आई मरसे के अपकोर्स के कई दिशा हासे के हासे तो खरेखर बीनु मुल्य आवी ते लखाए केटलू छे 2.1 इन्टू 10 to the power माइनस 8 अने के केरेट तो आप इने आपरे करेखर तो आम सदी सवरूपे लखुव होए तो बीनु मुल्य नहीं पन बी लखी सो बी जिकोस टो 2.1 इन्टू 10 to the power माइनस 8 एंड के केरेट तो आपने दिशा कई हासे बीनी दिशा जैडक्स ने दिशा मास ख्यालावी गया यह बे शुत्रो नो उप्योग करेओ एक तो EBC नो उप्योग करेओ और EX B निदिशा नो उप्योग करेओ तो आपने अल्रेडी तरंग प्रस्वन्नी अंदर सिख्य काया चीए ओके, that's all for this one